अभी हाल ही में आप लोगों ने देखा कि मोदी सरकार के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव विपक्ष के द्वारा लाया गया है। अब आप लोगों के सवाल हैं कि ये अविश्वास प्रस्ताव क्या होता है, विश्वास प्रस्ताव क्या होता है और किस सदन में लाया जाता है, और अगर ये पास हो जाए तब क्या होगा, पास नहीं हो तब क्या होगा। इस तरह के अनेकों सवाल बने हुए हैं, उन सब के जवाब आपको आज की इस क्लास में मिल जाएंगे। एक बार पहले आप लोग संसद के बारे में जान लीजिए, उसके बारे में हम लोग इसके बारे में बात करते हैं। आप सभी जानते हैं कि संविधान में संसद का प्रावधान अनुच्छेद उन्यासी में दिया गया है, 79 में दिया गया है। और संसद के तीन अंग होते हैं, एक आप देखते हैं कि राष्ट्रपति होता है, राज्यसभा होता है, लोकसभा होता है। और संसद के सत्र को राष्ट्रपति साहब बुलाते हैं और जो राज्यसभा है उसे आप लोग उच्च सदन कहते हैं या फिर आप लोग द्वितीय सदन के नाम से भी जानते हैं। राज्यसभा के जो सदस्य होते हैं उनका चुनाव आपके विधायकों के द्वारा होता है और 12 सदस्यों को आपके राष्ट्रपति साहब मनोनीत करते हैं। और अगर आपको राज्यसभा सदस्य बनना है तो आपकी कम से कम उम्र 30 साल होनी चाहिए। वहीं अगर हम लोग लोकसभा की बात करें तो आप देखते हैं कि लोकसभा को निम्न सदन भी कहते हैं और प्रथम सदन के नाम से भी जानते हैं। और लोकसभा के सदस्यों का निर्वाचन जनता द्वारा प्रत्यक्ष होता है, यानी कि अगर आपकी उम्र 25 साल हो चुकी है तो लोकसभा का चुनाव लड़ सकते हैं, और अगर आपकी उम्र 18 साल हो चुकी है तो आपका वोटर सूची में नाम जुड़ चुका होगा और आप लोग वोट डालने जाते होंगे लोकसभा के। ठीक है, अभी टोटल वर्तमान में कितनी सीटें हैं लोकसभा में? 543 सीटें हैं, ये आप लोग याद रखिएगा। और राज्यसभा में कितनी है? 245 सीटें हैं राज्यसभा में। ठीक है, ये भी आप लोग याद रखिएगा। अब बात करते हैं अविश्वास प्रस्ताव की। तो जब लोकसभा में किसी भी विपक्षी पार्टी को लगता है कि जो सरकार अभी है वर्तमान में उसके पास बहुमत नहीं है, अब आप देखिए कि 543 हैं सीटें टोटल, तो इसमें से बहुमत के लिए कितनी सीटें चाहिए होती हैं? 272। कितनी? 272। किसी विपक्षी पार्टी को लगता है कि सत्ता पक्ष के पास 272 सांसद यानी कि लोकसभा सदस्यों का बहुमत नहीं है तो वो ला सकती है, और अगर उसे पता भी रहता है ना तब भी ला देती है। अब आप देखिए भारतीय जनता पार्टी के पास 303 लगभग, आप देखिए उसके पास अपने लोकसभा सदस्य हैं, लेकिन किसी खास मुद्दे पर ध्यान लाने के लिए इस तरह का प्रस्ताव लाकर ध्यान लाया जाता है। तो सरकार के पास बहुमत नहीं है या सदन में सरकार विश्वास खो चुकी है तो वह अविश्वास प्रस्ताव लाती है। कौन? विपक्षी पार्टी। और इसे आप लोग इंग्लिश में क्या कहते हैं? no confidence motion भी कहते हैं। और भारतीय संविधान के अनुच्छेद 75 में कहा गया है कि केंद्रीय मंत्रिपरिषद लोकसभा के प्रति जवाबदेह है और अर्थात इस सदन में बहुमत हासिल होने पर ही मंत्रिपरिषद बनी रह सकती है और इसके खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव पारित होने पर प्रधानमंत्री सहित मंत्रिपरिषद को इस्तीफा देना होता है। तो एक बात तो साफ है कि लोकसभा में जिसके पास बहुमत होती है उसी की सरकार बनती है, तो ये अविश्वास प्रस्ताव लोकसभा में ही लाया जाता है। लोकसभा की प्रक्रिया तथा कार्य संचालन नियमावली के नियम एक सौ अंठानवे एक से एक सौ अंठानवे पांच तक मंत्रिपरिषद में अविश्वास का प्रस्ताव प्रस्तुत करने हेतु प्रक्रिया निर्धारित की गई है। इस नियम को याद रखिएगा। यह केवल एक लाइन का प्रस्ताव होता है जिसका सामान्य स्वरूप इस प्रकार होता है। यह सदन मंत्रिपरिषद में अविश्वास व्यक्त करता है और नियम एक सौ अंठानवे एक का के तहत अविश्वास प्रस्ताव लाने वाले सदस्य को स्पीकर के बुलाने पर सदन से इसके लिए अनुमति मांगनी पड़ती है। नियम एक सौ अंठानवे एक खा क्या कहता है के तहत सुबह 10 बजे तक इस प्रस्ताव को लिखित सूचना लोकसभा महासचिव को देनी होती है और इस समय के बाद मिली सूचना को अगले दिन मिली सूचना माना जाता है। नियम एक सौ अंठानवे दो क्या कहता है, इसके तहत प्रस्ताव के पक्ष में कम से कम 50 सदस्यों का होना आवश्यक है, तभी आप देखेंगे अविश्वास प्रस्ताव लाया जा सकता है। यदि इतने सदस्य ना हो तो अध्यक्ष प्रस्ताव रखने की अनुमति नहीं देता है। क्या अनुमति नहीं देता है। और फिर आप देखते हैं कि नियम एक सौ अंठानवे तीन क्या कहता है, इसके तहत अध्यक्ष अनुमति मिलने के बाद इस पर चर्चा के लिए एक या फिर अधिक दिन या किसी दिन का एक भाग तय करते हैं। और नियम एक सौ अंठानवे चार क्या कहता है, इसके तहत अध्यक्ष चर्चा के अंतिम दिन मतदान के जरिए निर्णय की घोषणा करते हैं। और नियम एक सौ अंठानवे के तहत भाषणों की समय सीमा तय करने का अधिकार अध्यक्ष को मिला होता है। लोकसभा अध्यक्ष की बात हो रही है। और लोकसभा अध्यक्ष का चुनाव कैसे होता है, लोकसभा के सदस्य ही करते हैं, लोकसभा के सदस्यों में से ही एक को अध्यक्ष बनाया जाता है। इसे मंजूरी मिलने पर सत्ताधारी पार्टी या गठबंधन को यह साबित करना होता है कि उन्हें सदन में जरूरी समर्थन प्राप्त है, यानी कि उन्हें विश्वास हासिल करना होता है, बहुमत हासिल करना होता है। लोकसभा में अविश्वास प्रस्ताव को मंजूरी के लिए कम से कम 50 सदस्यों का, सांसदों का समर्थन जरूरी होता है। और इसमें वोटिंग के लिए केवल लोकसभा के सांसद ही पात्र होते हैं, राज्यसभा के सांसद वोटिंग प्रक्रिया में भाग नहीं लेते हैं। विपक्षी दल को लोकसभा स्पीकर को इसकी लिखित सूचना देनी होती है। इसके बाद स्पीकर उस दल के किसी सांसद से इसे पेश करने के लिए कहते हैं। लोकसभा स्पीकर अविश्वास प्रस्ताव को मंजूर दे देते हैं, मंजूरी दे देते हैं, तो प्रस्ताव पेश करने के 10 दिन के अंदर इस पर चर्चा जरूरी है।
और आप देखिए इसके बाद स्पीकर अविश्वास प्रस्ताव के पक्ष में वोटिंग करा सकता है या फिर कोई फैसला ले सकता है और इसके लिए मतदान होने पर सरकार अपने सांसदों के लिए व्हिप जारी कर सकती है। व्हिप का मतलब है कि सभी को उपस्थित होना होगा, ठीक है। जिसके बाद पा-, अपनी पार्टी लाइन से हटकर मतदान करने वाले सांसद आयोग माने जा सकते हैं। अगर आप देखते हैं कि व्हिप का पालन नहीं करते हैं तो उन्हें सांसदों को आयोग भी ठहराया जा सकता है पार्टी के द्वारा। अविश्वास प्रस्ताव में सदन में मौजूद सदस्यों में आधे से एक ज्यादा से भी यदि सरकार के खिलाफ वोट दे दिया तो सरकार गिर जाएगी। यानी कि कहने का मतलब है कि अविश्वास प्रस्ताव अगर पारित हो जाता है तो सरकार इस्तीफा देना पड़ेगा, सरकार गिर जाएगी और यह मान लिया जाएगा कि सरकार के पास बहुमत नहीं है। अविश्वास प्रस्ताव को किसी कारण पर आधारित होने की कोई आवश्यकता नहीं है। जब सूचना में कारण उल्लिखित होते हैं और उन्हें सभा में पढ़ा जाता है तब वे अविश्वास प्रस्ताव का भाग नहीं बनते हैं। तो ये तो बात हो गई अविश्वास प्रस्ताव की। कहने का सीधा सा मतलब आप लोग समझ लीजिए कि अगर आप विश्वास प्रस्ताव पारित हो जाता है तो मान लिया जाएगा कि जो बहुमत में सरकार है अभी वर्तमान में, उसके पास बहुमत नहीं बचा हुआ है, विश्वास नहीं बचा हुआ है और उसे इस्तीफा देना होगा। इस्तीफा नहीं देता है तो उसे बर्खास्त कर दिया जाएगा। अब इतिहास में चलते हैं कि कब का क्या हुआ, कब का अविश्वास प्रस्ताव लाया गया और कितनी बार ये पास हुआ। तो भारतीय संसद के इतिहास में पहली बार अगस्त उन्नीस में जेबी कृपलानी ने अविश्वास प्रस्ताव रखा था तत्कालीन प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू की सरकार के खिलाफ, और इस प्रस्ताव के पक्ष में केवल बासठ वोट पड़े थे और विरोध में तीन सौ सैंतालीस वोट पड़े थे। यानी कि आप देखिए नेहरू की कुर्सी बच गई थी। संसद में 26 से ज्यादा बार अविश्वास प्रस्ताव रखे जा चुके हैं, कई बार आप देखिए, और सबसे ज्यादा या 15 अविश्वास प्रस्ताव इंदिरा गांधी की सरकार के खिलाफ आए थे, लेकिन कोई पास नहीं हुआ था। अभी तक अगर हम लोग टोटल संख्या की बात करें तो 28 बार, ये 28वीं बार है। लाल बहादुर शास्त्री और नरसिम्हा राव की सरकार ने तीन-तीन बार अविश्वास प्रस्ताव का सामना किया और इंदिरा गांधी ने 15 बार, ये याद रखिएगा। अविश्वास प्रस्ताव का सामना करते हुए अब तक पहली बार 1978 में सरकार गई थी, जब तत्कालीन मोरारजी देसाई सरकार को मतदान में हार का सामना करना पड़ा था और उनकी सरकार के खिलाफ कुल दो बार यह प्रस्ताव लाया गया था। उन्नीस सौ उन्यासी में अविश्वास प्रस्ताव पर जरूरी बहुमत नहीं जुटा पाने के कारण तत्कालीन प्रधानमंत्री चरण सिंह ने इस्तीफा दे दिया था। इसके बाद उन्नीस सौ नवासी में आप देखिए बीपी सिंह की राष्ट्रीय मोर्चा सरकार को अविश्वास प्रस्ताव पारित होने के बाद इस्तीफा देना पड़ा था। उन्नीस सौ तिरानवे में कांग्रेस की नरसिम्हा राव सरकार बहुत कम अंतर से अविश्वास प्रस्ताव को पार कर पाई थी। उन्नीस सौ संतानवे में एच डी देवगौड़ा की संयुक्त मोर्चा सरकार को अविश्वास प्रस्ताव में पराजय के बाद इस्तीफा देना पड़ा था। इसके बाद उन्नीस सौ अंठानवे में संयुक्त मोर्चे की आई के गुजराल सरकार को भी अविश्वास प्रस्ताव हारने के बाद इस्तीफा देना पड़ा था।
आप देखेंगे कि राजग यानी कि एनडीए की तरफ से अटल बिहारी वाजपेयी ने दो बार विश्वास मत प्राप्त करने की कोशिश की और दोनों बार वो असफल रहे। उन्नीस सौ छियानवे में उन्होंने केवल तेरह दिन सरकार चलाने के बाद मत विभाजन से पहले ही इस्तीफा दे दिया था और उन्नीस सौ अंठानवे में उनकी सरकार केवल एक वोट से हार गई थी। एक बात और आप लोगों को बता दूं, देखिए कि एनडीए कहने का मतलब होता है कि बीजेपी इसमें मुख्य दल है, उसके सहयोगी दलों को मिलाकर एनडीए कहते हैं, ठीक है। जुलाई 2009 में अमेरिका के साथ परमाणु समझौते के विरोध में साप्रक सरकार के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव लाया गया था। जुलाई 2009 में आप देखिए अमेरिका के एक साथ परमाणु समझौते के विरोध में यूपीए सरकार के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव लाया गया था और तब प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह ने मामूली बहुमत से इस पर विजय प्राप्त कर ली थी, यानी कि उनकी सत्ता गई नहीं थी, ठीक है। और सबसे ज्यादा अविश्वास प्रस्ताव पेश करने का रिकॉर्ड माकपा सांसद ज्योतिर्मय बसु के नाम है। उन्होंने अपने चारों प्रस्ताव इंदिरा गांधी सरकार के खिलाफ रखे थे। और पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी ने विपक्ष में रहते हुए दो बार अविश्वास प्रस्ताव पेश किए। पहला प्रस्ताव इंदिरा गांधी सरकार के खिलाफ था और दूसरा आप देखिए नरसिंह राव सरकार के खिलाफ था। अब आप लोगों के मन में एक और सवाल आता है कि अविश्वास प्रस्ताव और विश्वास प्रस्ताव में अंतर क्या होता है। ये दोनों ही प्रस्ताव संसदीय प्रक्रिया के अंग है और जिसके तहत सदन में सरकार के बहुमत को जांचा जाता है। और सदन में अविश्वास प्रस्ताव हमेशा विपक्षी दलों द्वारा लाया जाता है और जबकि विश्वास प्रस्ताव अपना बहुमत दिखाने के लिए हमेशा सत्ताधारी दल लेकर आता है। आप लोगों ने देखा होगा अरविंद केजरीवाल ने एक समय विश्वास प्रस्ताव लाए थे, वो अपनी विधानसभा की बात हो रही है, उनके खिलाफ कोई अविश्वास प्रस्ताव नहीं लाया था, वो खुद विश्वास प्रस्ताव लाए थे दिखाने के लिए। किन्हीं विशेष परिस्थितियों में राष्ट्रपति भी सरकार से सदन में विश्वास मत अर्जित करने के लिए कह सकते हैं, जब राष्ट्रपति को लगे कि इनके पास बहुमत नहीं है। यदि सरकार विश्वास मत जीत जाती है तो पंद्रह दिन के बाद विपक्ष पुनः सरकार के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव ला सकता है। संसदीय प्रावधान में कहा गया है कि एक बार अविश्वास प्रस्ताव लाने के छह महीने के बाद ही दोबारा अविश्वास प्रस्ताव विपक्ष द्वारा लाया जा सकता है। अभी जैसे आ चुका है, अब आप देखिए छह महीने बाद लाया जाएगा, उसके पहले नहीं लाया जाएगा। क्योंकि विश्वास मत सरकार की तरफ से लाया जाता है, इसलिए उक्त कानून इस प्रकार पर लागू नहीं होता है। यदि सरकार सदन में विश्वास प्रस्ताव के दौरान सामान्य बहुमत साबित नहीं कर पाती तो ऐसे में सरकार को या तो इस्तीफा देना होता है या लोकसभा भंग करके आम चुनाव की सिफारिश राष्ट्रपति से की जा सकती है। इसके बाद राष्ट्रपति पर निर्भर करता है कि वह नई सरकार को आमंत्रित करे या फिर अथवा ऐसा संभव न होने पर वर्तमान सरकार को ही चुनाव संपन्न होने, नई सरकार बनने तक कार्यवाहक सरकार के तौर पर काम करने को कह सकते हैं।
आप देखिए संसद में लाए जाने वाले अन्य कुछ महत्वपूर्ण प्रस्ताव हैं। कार्य स्थगन प्रस्ताव, लोकसभा के नियम छप्पन के तहत देश की किसी गंभीर या महत्वपूर्ण समस्या पर चर्चा के लिए सदन में स्थगन प्रस्ताव लाया जाता है और इस पर चर्चा के लिए सदन की समस्त नियमित कार्यवाही रोक दी जाती है, यानी कि स्थगित कर दी जाती है और इसलिए इसे स्थगन प्रस्ताव कहा जाता है। और स्थगन प्रस्ताव स्वीकार होने पर प्रस्ताव में उल्लिखित मामले पर चर्चा करने के लिए सभा के सामान्य कार्य को रोक दिया जाता है और जो महत्वपूर्ण मुद्दा है जिसके लिए लाया गया है उस पर चर्चा होती है। स्थगन प्रस्ताव का उद्देश्य सरकार की हाल ही की किसी चूक अथवा असफलता के लिए जिसमें गंभीर परिणाम हो, सरकार को आड़े हाथ लेना, इसे स्वीकार किया जाना एक प्रकार से सरकार की निंदा मानी जाती है, आलोचना एक तरह से आप लोग कह सकते हैं। ध्यान आकर्षण प्रस्ताव, तो लोकसभा के नियम एक के तहत प्रस्ताव लाया जाता है ध्यान आकर्षण, लेकिन इस पर कोई मतदान या चर्चा नहीं होती है। कोई सदस्य स्पीकर की अनुमति से अविलंब लोक महत्व के किसी मामले की ओर किसी मंत्री का ध्यान दिलाने के लिए, ध्यान आकर्षित करने के लिए और उसे अनुरोध करता है कि वह इस उस मामले पर वक्तव्य दे, तो ऐसे प्रस्ताव को संसदीय भाषा में ध्यान आकर्षण प्रस्ताव कहा जाता है। और संबंधित मंत्री अपनी सुविधा अनुसार तत्काल संक्षिप्त वक्तव्य दे सकता है या फिर बाद के किसी दिन के लिए प्रस्ताव के माध्यम से संसद सरकार को सतर्क करने का काम करती है। एक आप देखिए आधे घंटे की चर्चा, लोक लोक महत्व के मुद्दे उठाने के लिए संसद सदस्य के पास आधे घंटे की चर्चा के रूप में एक अन्य उपकरण उपलब्ध है। किसी भी तथ्य संबंधी मामले पर तारांकित अथवा अतारांकित प्रश्न के उत्तर के संबंध में स्पष्टीकरण की आवश्यकता होती है तो कोई भी सदस्य उस पर आधे घंटे की चर्चा कराने के लिए सूचना दे सकता है। और आधे घंटे की चर्चा से संबंधित प्रक्रिया लोकसभा की प्रक्रिया तथा कार्य संचालन नियम के नियम पचपन तथा अध्यक्ष के निर्देश के निर्देश 19 द्वारा विनियमित होते हैं और इसके अंतर्गत कोई भी सदस्य पर्याप्त लोक महत्व के ऐसे मामले पर चर्चा उठाने के लिए सूचना दे सकता है जो हाल ही के प्रश्न तारांकित, अतारांकित या फिर अल्प सूचना प्रश्न का विषय रहा हो और जिसके उत्तर के किसी तथ्य या फिर विषय के संबंध में विशदीकरण की आवश्यकता हो। और सूचना के साथ एक आप देखिए व्याख्यात्मक टिप्पणी दी जानी चाहिए और जिसमें उस विषय पर चर्चा उठाने के कारण दिए गए हों और यह हस्ताक्षरित होनी चाहिए। एक बैठक के लिए आधे घंटे की चर्चा की केवल एक सूचना दी जाती है जाएगी और सभा में ना तो कोई औपचारिक प्रस्ताव किया जाएगा और ना ही मतदान किया जाएगा। और जिस सदस्य ने सूचना दी है वह एक संक्षिप्त लघु वक्तव्य देगा और जिन सदस्यों ने अध्यक्ष को पहले से सूचना सूचित किया है तथा बैलेट बैलेट में पहले चार स्थानों में से एक पर है को किसी तथ्य या फिर विषय की विशदीकरण के प्रयोजन से एक प्रश्न पूछने की अनुमति दी जाएगी और तत्पश्चात संबंधी मंत्री संक्षिप्त उत्तर देता है। आधे घंटे की चर्चा कार्य मंत्रणा समिति द्वारा अनुमोदित तथा सभा द्वारा मंजूर दिवस पर की जाती है। तो ये भी हो गया।
अल्पकालीन चर्चा, तो आप देखिए संसद में अल्पकालीन चर्चा की शुरुआत उन्नीस सौ तिरपन के बाद हुई। इसके तहत सार्वजनिक महत्व के प्रश्न पर सदन का ध्यान आकर्षित किया जाता है और तय व्यवस्था के तहत ऐसी चर्चा के लिए स्पष्ट कारणों सहित सदन के महासचिव को सूचित करना होता है। इस सूचना में कम से कम दो अन्य सदस्यों के हस्ताक्षर होना भी आवश्यकता है। एक आप देखिए व्यवस्था का प्रश्न, तो व्यवस्था का प्रश्न उन नियमों अथवा संविधान के ऐसे अनुच्छेदों के निर्वचन अथवा प्रवर्तन के संबंध में होगा जो सभा के कार्य को विनियमित करते हैं, जो अध्यक्ष के संज्ञान में लाकर उठाया जाएगा। व्यवस्था के प्रश्न को सभा के समक्ष कार्य के संबंध में उठाया जा सकता है, बशर्ते अध्यक्ष किसी सदस्य को कार्य की एक मद समाप्त होने और दूसरे के प्रारंभ होने के बीच की अवधि में व्यवस्था का प्रश्न उठाने की अनुमति दे। यदि वह सभा में व्यवस्था बनाए रखने या फिर सभा के समक्ष कार्य विन्यास के संबंध में हो, कोई सदस्य व्यवस्था का प्रश्न उठा सकता है और इसका निर्णय अध्यक्ष करेंगे कि उठाया गया प्रश्न व्यवस्था का प्रश्न है और यदि वह व्यवस्था का प्रश्न है तो इस पर निर्णय देंगे जो अंतिम होगा। क्या होगा? जो अंतिम होगा। एक आप देखिए संसदीय विशेष अधिकार, ऐसे कतिपय अधिकार तथा अनुकृतियां संसदीय विशेष अधिकार शब्द से अभिप्रेत हैं जो संसद के प्रत्येक सदन तथा उसकी समितियों को सामूहिक रूप से और प्रत्येक सदन के सदस्यों को व्यक्तिगत रूप से प्राप्त हैं और तथा जिनके बिना वे अपने कृत्यों का निर्वहन दक्षतापूर्वक तथा प्रभावपूर्ण ढंग से नहीं कर सकते हैं। संसदीय विशेष अधिकारों का उद्देश्य संसद की स्वतंत्रता, प्राधिकार तथा गरिमा की रक्षा करना, संसद के दोनों सदनों और राज्य विधायिका और इनकी समितियों और सदस्यों के अधिकारों, विशेष अधिकारों, उनकी उन्मुक्तियों का निर्धारण संविधान के अनुच्छेद 105 तथा एक सौ चौरानवे है और सभा को सदन की अवमानना अथवा उसके किसी विशेष अधिकार का हनन करने वाले किसी भी व्यक्ति व्यक्ति को दंडित करने का भी अधिकार प्राप्त होता है। तो ये संसदीय विशेष अधिकार हो गया। तो ये कहानी आप लोग देखेंगे संसद के जो प्रस्ताव हैं, जो अविश्वास प्रस्ताव है, विश्वास प्रस्ताव है, उसकी कहानी है। और मुझे लगता है कि इस तरह के टॉपिक के बारे में एक सामान्य जानकारी आप लोगों के पास होना चाहिए और पढ़े लिखे जागरूक लोगों का यही तो दिखा एक तरह से मालूम होता है, उससे ही तो मालूम चलता है कि वो कितना देश दुनिया में जो चल रहा है उसके बारे में कितना जानकारी रखते हैं। और भी किसी मुद्दे पर अगर आपको बात करनी है, जानना है, तो उसका नाम नीचे आप लोग बता सकते हैं।